नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। केंद्र की मोदी सरकार को सत्ता से बाहर कैसे किया जाए, इसके लिए शिमला में बनेगी रणनीति। बिहार के पटना में संपन्न विपक्षी दलों की मीटिंग में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने किया इसका ऐलान। 10 से 12 जुलाई के बीच होगी यह मीटिंग। इसमें अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्षी दल करेंगे चर्चा। हिमाचल के पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह की रिश पर प्रतिमा लगाने को सुक्खू सरकार ने नहीं दी एनओसी। वीरभद्र समर्थकों को है इसका मलाल। इस पर नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कांग्रेस संगठन और सरकार में तालमेल की खोली है पोल। जयराम ठाकुर ने दिया बयान कि सरकार की ओर से हुआ था ऐलान कि रिश पर लगाई जाएगी पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह की प्रतिमा। अब कांग्रेस सरकार द्वारा इसके लिए नहीं दी अनुमति। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए कांगड़ा संसदीय क्षेत्र का चढ़ने लगा है सियासी पारा। विपक्षी दल भाजपा के मौजूदा सांसद किशन कपूर सहित करीब आधा दर्जन कार्यकर्ताओं की शुरू हो गई है चुनाव लड़ने की जोड़-तोड़ कोशिश, जबकि कांग्रेस को इस बार लोकसभा चुनाव में उतारने के लिए देखना पड़ेगा नया चेहरा। पिछली बार कांग्रेस टिकट से लोकसभा चुनाव लड़ने वाले पवन काजल इस बार भाजपा से कांगड़ा सदर के हैं विधायक। प्रदेश में मूसलाधार बारिश से हुआ है भारी नुकसान। मलबे में दब गई है शिमला में कई गाड़ियां, कई रास्ते और सड़कें हैं बंद। लोगों के घरों में घुस गया बारिश का पानी। परियोजना में गाद आने से शिमला शहर के लिए गिरी से पेयजल आपूर्ति हो गई है बंद। भारी बारिश के कारण राजगढ़ नाहन रोड पर नेहर बाग के पास हवा में लटक गई पंजाब रोडवेज की बस। कालका शिमला विश्व धरोहर रेलवे ट्रैक पर शनिवार सुबह हुई बारिश के कारण कई जगह पर हो गया भूस्खलन। इस कारण कालका से शिमला और शिमला से कालका जाने वाली सभी ट्रेनों को कर दिया गया है रद्द। जानकारी के अनुसार कोटी, धर्मपुर, कुमारहट्टी समेत शोधी रेलवे स्टेशन के आसपास ट्रैक पर भारी मात्रा में आया है मलबा। जून में पहाड़ तपते ही अब पिघलने लगे हैं ग्लेशियर। ग्लेशियर के पिघलने से नदी नालों का बढ़ गया जलस्तर। लाहौल के कई नालों में जलस्तर बढ़ने से बनने लगी है बाढ़ जैसी स्थिति। कुल्लू में पार्वती ब्यास नदी काफी काफी अधिक बढ़ा हुआ है जलस्तर। प्रशासन की ओर से पर्यटकों से नदी नालों से दूर रहने की की गई है अपील। राजधानी शिमला में बरसात की तैयारी को लेकर नगर निगम प्रशासन ने खुदाई पर रोक लगाने का किया है फैसला। निगम प्रशासन का है मानना कि शहर से लेकर उपनगरों में सबसे ज्यादा तब होता है नुकसान जब बरसात के दौरान किया जाता है खुदाई का काम। खुदाई के काम को रोकने के लिए अलग से पूरे शहर में टीमों का किया जाएगा गठन। नगर निगम मंडी ने मानसून सीजन में आपदाओं से निपटने के लिए कस ली है कमर, जिसके चलते नगर निगम ने कंट्रोल रूम कर दिया स्थापित, जो लोगों की सुविधा के लिए 24 घंटे रहेंगे खुले, ताकि आपदा से त्वरित प्रभाव से जा सके निपटा। नगर निगम के कंट्रोल रूम में 27 कर्मचारियों एवं अधिकारियों की लगाई गई है ड्यूटी, जो अलग-अलग समय की शिफ्ट पर देंगे कंट्रोल रूम में ड्यूटी। नशे को जड़ से खत्म करने के लिए हिमाचल प्रदेश पुलिस चला रही है प्रभाव मुहिम, जिसमें स्कूल कॉलेज के विद्यार्थियों को जागरूक करने के साथ ही कई अन्य माध्यमों से नशे के खिलाफ लोगों को किया जा रहा है जागरूक। इसी कड़ी में दस हजार छात्रों में से चयनित टॉप टेन छात्रों ने गेटी थिएटर में वाद विवाद प्रतियोगिता में लिया भाग। कार्यक्रम में लेडी गवर्नर ने मुख्य अतिथि के रूप में की शिरकत।
हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश ने जमकर बरपाया कहर, अगले दो दिन तबाही मचा सकता है मानसून। मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। 25 व 26 जून को भारी बारिश की है चेतावनी। सोलन, सिरमौर, मंडी, कांगड़ा, शिमला, ऊना, बिलासपुर में सबसे ज्यादा बारिश की है संभावना। प्रदेश में कम रहेगी विजिबिलिटी, मौसम विभाग ने दी यह जानकारी। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। इसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.